नमस्कार दोस्तों, आशा है कि आप सब लोग बैतर होंगे, मेरा नाम है पंकतर शर्मा और डिसकस करता हूं में आप लोगों के साथ इस क्लास में MPPSC Prelims के सिलेबस को MPPSC Prelims का सिलेबस जब आप देखते हैं दोस्तों तो इसकी काई एक जो है इसमें भारती इतिहास का सिलेबस दिया है हमने इस पूरे सिलेबस को अलग-लग मॉडिल में डिवाइड किया है और हमारी इस लेक्चर सिरीज में हम इसके पहले मॉडिल पर चर्चा खतम भी कर चुके हैं जो लोग पहली बार हमारे इस यूटीब चैनल से जुड़े हैं और हमारे इस लेक्चर सिरीज को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए साथ ही जो पहला मॉडिल हम लोगों ने डिसकस किया है उसकी प्लेलिस्ट जो है इतिहास वाली उसमें वो सारे लेक्चर अपडेट हैं जसमें प्राचिन भारती ग्यान परंपरा वेद उपनिशद ब्रामन ग्रंत अरण्यक आदी से संबंदी जो टॉपिक हैं तो आप उन और मद्दिकलिन भारती इतियास की विशिश्टा हैं इस समय के सामजिक आर्तिक राजनितिक व्यवस्ता से संबंदित कोशन पूछे जाएंगे बहुत इंपोर्टन्ट यूनिट है दोस्तों पूरी इकाई एक जो है यहां से 10 प्रश्ण आप से पूछे जाएंगे और 20 न होने वाले हैं। जब हम सैयद वन्ष की व्यवस्ता को देखेंगे यहाँ तो आप लोगों को देखनें को मिलेगा की भारत की इतियास की व्यवस्ता है इसमें सबसे पहले अगर हम देखें मुस्लिम काल में तो सल्तनत काल जो है उसके अंदर गत गुलाव वंश की स्थापना हुई कुतुबुदिन एबक के द्वारा गुलाव वंश के बाद हम लोग खिलजी वंश को देखते हैं खिलजी वंच के शाशनकाल में अगर हम देखेए तो एक बहतर व्यवस्ता हम लोग Kennesा लगों को देखने को मिल रही थी अलाओ दिन खिलजी ने किस प्रकार से अपनी बाज़ार व्यवस्ता को इस्थापिट किया और उस बाजार व्यवस्ता के माद्यम से अलाओ दिन खिल जी इतियास के पनों में अमर हो गया अलाग उसके काम ऐसे नहीं थे जिसके लिए उसको याद रखा जाए बाजार व्यवस्ता उसका एक बहुत अच्छा कदम उसमें रहा कि उसने लागत मुल के अधार पर वस्तू की कीमते निधारित कर दी और एक अलग प्रकार का सिस्टम प्रियेट किया खिल जी वंश ज्यादा समय तक नहीं चल पाया था और सल्तनत काल में सबसे कम समय तक साशन करने वाला सामराज जे खिल जी वंश रहा लेकिन उसके बाद तुगलक वंश आया तुगलक वंश सल्तनत काल में सबसे जादा समय तक साशन करने वाला राजवश था और इसके समय हम लोगों ने गया सुदिन तुगलक हो और फिर उस तुगलक के बारे में डीटिल में चर्चा की थी अब तुगलक वंश यू रहा दोस्तों उसका अंत हो जाता है 1414 में तुगलक वंश का अंत किसके द्वारा होता है तो तुगलक वंश का अंत होता है खिजर खां के द्वारा खिजर खान जो खिजर खान नाम का व्यक्ति है ये तुगलक वंश के अंतिम साशक को मार देता है और उसको मारने के बाद दिल्ली सल्तनत में सयद वंश की स्थापना भी ये करता है अब यहां से सयद वंश का इतियास शुरू होता है हलाकि ये जादा समय तक नहीं चला 1451 मे सयद वंश खतम हो गया लगबग चार साशक हमें देखने को मिलते हैं सयद वंश के अंतरगत लेकिन ये एक इंपोर्टेंट वंश है किस दिरस्टिशी जब आप दिल्ली सल्तनत की पूरे इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं तो दिल्ली सल्तनत का अगर टॉपिक पढ़ रहे ह है खिजर खांसे पहले भी कोशन आएं तो आगे भी पूर सकता है जब हम सयद वंश की स्व्यवस्ता को दोस्तों यहां देखते हैं तो हम लोगों को यहां समझ में आता है कि इसकी जो साशक्ति वो कौन-कौन से थे तो याद रखिएगा कि हमें दिल्ली सल्तनत में एक व् पास हो जाते हैं और उसकी मृत्यू के बाद हम देखें तो लगबग 1414 में हम देखते हैं कि खिजर खां जो है वो सयद वंश की नीव रखता है अब यह 1412 में इसकी डेट के बाद दो साल के अवस्ता में हम देखें बीच में तो यहां पर दौलत का नाम का व्यक्ति हमें दिल्ली संदनात में दिखाई पड़ता है खिजर का आता है दौलत खां को हरा देता है दौलत को हराने के बाद दिल्ली पर कबजा कर लेता है खिजर खां का दिल्ली पर हो गया कबजा अब खिजर खां ने दिल्ली पर कबजा करने के बाद जिस वंश की स्थापना की उसे नाम दिया गया सयद क्योंकि यह सयद था दोस्ते यह सयद वह शुरू हुआ कितने साशक हमें देखने को मिले चार साशक देखने को मिले खिजर खां 1414-1421 तक बहुत कम समय तक साशन के असने लगबग 7 साल मुबारक शाह आता है 1421-1434 तक मुहम्मद शाह आता है 1434-1443 तक अलाओदिन आलम शाह आता है 1443-1457 तक यह साशन करते दिखाई परता स्वारे 57 नहीं 1451 तक 1451 में यह खतम हो जाता है उसके बाद लोधी डाइनेस्टी हम लोगों को देखने को तो यह अलग-अलग हम लोगों को साशक यहां देखने को मिलें अब यहां एक बात ध्यान रखिएगा कि अलाओदिन आलम शाह जो है यहां इसकी यह जो डियूरेशा ने वो 57 क्यों दिया है उसको भी समझ लीजेगा कि खिलजी वन्ष के बाद तुगलग वन्ष और तुगलग वन्ष जब 1414 में खतम हुआ तो उसके बाद 1414 से 1451 तक ही सयद वन्ष रहता है लेकिन यह अलाओदिन आलम शाह की मृत्यू 1457 इसवी के आसपास होती है कहानी में हम देखेंगे कि ऐसा क्यों है कि जब यह अलाओदिन आलम शाह जिंदा है उसके बाद भी सयद वन्ष का परारम 1451 से कैसे हो गया इसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक तो है कोई वज़ा तो है जिस वज़ा के कारण यहां पर हम लोगों को अंतर दिखाई पड़ रहा है ठीक है एक एक करके इन साशकों पर चर्चा करते हैं आपका डाउट क्लियर हो जाएगा सबस्पहले खिजरखां की बात करते हैं तो यह समझ में आता है कि खिजरखां जो है वो था कौन इस प्रकार का व्यक्ति ना तो हमने तुगलग डाइनेश्टर के समय पढ़ने को मिला सुनने को ना खिलजी में समय सुनने को मिला तो यह था कौन तो याद रखिएगा कि जब 1498 के वर्ष को हम याद करते हैं तो हम एक एसा व्यक्ति रहा है जिसने एशिया के बहुत बड़े भाग पर कहते हैं कि लगबग एशिया के 20 प्रतिशत के आसपास भाग पर इसने साशन किया था और करोड़ लोगों का हत्यारा भी था है एक युद्ध के दोरान इसका एक पैर कड़ गया था इस वज़े से इसक कई सारे मंदिरों को भी तबहा कर दिया था यह कहा जाता है कि दिल्ली जो तैमूर लंके द्वारा इस समय ध्वस्त की गई थी उसका प्रभाव बहुत लंबे समय तक हमें देखने को मिला था और यह जो प्रभाव था उसके कारण आगे के साशक कहीने कई कमजोर भी हुए और वो कमजोरी हमें बात में दिखाई भी पड़ती है कि तुगलगवंश के साशक जो थे वो कुछ भी नहीं कर पाए तुगलगवंश के अंत में एक कारण था तेमूर का आकर्मण तेमूर के आकर्मण की एक विशेश बात बताएं जो एक बहुत बड़ी नकराफमग बा इस ने ये जो खोपडी रही है मनुश्यों की इनकी पूरी-पूरी दीवार ताइप बना दी थी दीवार बना दी थी, इसकी मिनार बना दी गई, ये मिनार बना दी गई, चुकि आगे जो हम बाबर और मुगलों को पड़ेंगे, वो भी कहिने के इसी के वनसज हैं, तो उनमें भी हम लोगों को देखने को मिला कि बाबर ने, या अकबर के समय, जब इनकी सेना भी जीती हैं तो इनकी सेना ने भी इस प्रकार से मानव खोपणियों की पिलर, मिनार, दीवारे बनाई थी, निशान लगाए थे, जिसे हम लोगों को पत चलता है कि इनके बीच में संबन्द जो रहा है, एक वनशानुगत व्यवसा टाइप के दिखाई पड़ती है या इसकी, खेर, त कि जो तैमूर था, इसके बारे में हम लोगों को जानकारी किस से मिलती है, या खिजर खाँ के बारे में हमको जानकारी किस से मिलती है, तारीक मुबारक शाही, तारीक मुबारक शाही याहिया बिन एहमद सरहिंदी के द्वारा लिखी गई थी, एक्जामर कोशन पुचेग इसका मतलब यह किसी के आधीन रहकर साशन कर रहा था यह आधीन था किसके आधीन था तो याद रखियेगा कि तैमूर और उसके पुत्र शारुक मिर्जा ये समरकंद छेत का साशक था तो हमेशा इसने अपने आपको इसके अधीन माना इनकी अधीन रहते हुए ही तैमूर के इस सेनपती खिजरखा ने साशन किया था तो एक्जाम में आप लोगों से कोशन पूछेगा कि खिजरखा अपने आपको किसके अधीन मानता था तैमूर और उसके पुत्र शारुक मिर्जा जो उसका उतरादीकारी बना था और ये भी याद रखिएगा कि तैमूर ने जब भारत में सिक्के चालू करे तो इन सिक्कों जब खिजरखा ने नए सिक्के ढालने का काम किया ना तो नए सिक्कों पर खिजरखा ने तैमूर की और शारुक मिर्जा की नाम और उनकी आकरती को अंकित करवाया था ये हम लोगों को पता चलता है कि खिजरखा जो इसने कभी स्वथान रूप से साशन नहीं किया ये शारुक या तैमूर के अधीन साशन कर रहा था तो हम यह कह सकते कि खिज्र खाने सुल्तान की उपादी धारन नहीं किती तो क्या उपादी धारन किती ये रईयत आला की उपादी धारन करता है अपने आपको तैमूर का माथ़त बताता है और अपने आपको किसानों का हितेशी भी बताता है उस प्रकार से खिजुरखा ने अपना साशन करना स्टार्ट किया और एक नए वहिश्च की निव भी रखी लेकिन किजर्खां महिज 7 साल ही साशन कर पाया लंबे समय तक ये साशन नहीं कर पाया और खिजर्खां की मृत्य हो गई कब 1421 में खिजर्खां की जब मृत्य हुई तो उसकी मृत्यू की बाद उसका पुत्र मुढारक शाह जो है इनका नाम हटा दिया, साथ ही साथ, जो सिक्हेinte न Dual版 थे उन्हें पर तोग्लक शाशकों का नाम था तोग्लक शाशकोंय का नाम औरर चितरHa दिया, और इसने, खिज्र खा खा के उत्रादी-कारि के तौरपर यह सयदमंस के ऐसे साशक के तौर पर कि जो सयदमज का साशक है और स्वतंत्र हो सुल्तान की उपादी धारन कर ले तो सयदमज में पहला स्वतंत्र सुल्तान अगर कोई था तो वो कौन था मुबारक शाहता ये ध्यान रखेगा इसके समय सबसे बड़ी समस्या थी कि कई सारे विद्रो हुए थे इसके समय बहुत सारे विद्रो हुए थे और जब विद्रो हुए थे इस वजए से कहीं न कहीं इसकी सत्ता कमजोर हुई थी विरोध एक देखने को मिल रहे थे इसने क्या किया यमुना नदी के किनारे मुबारका बाद नगर की भी स्थापना की थी और जिस सरहिंदी की हम हम लोगों खिजर खाक की जानकारी मिलती है उनको संरक्षन दिया था किसने मुबारक शात एक्जाम में पूछेगा कि मुबारक शाने किसको संरक्षन दिया था तो सरहिंदी को संरक्षन दिया था इसके अलावा इसका वजीर सरवर और मुल्क था याद रखिएगा जो सरवर के माध्यम से सुल्तान की 19 फरवरी 1434 को हत्या कर दी और मुबारक शाह का साशन खतम हो जाता है उसके वजीर के द्वारा अब ये वजीर सरवर और मुल्क इसकी टाकत बड़ेगी वजीर सरवर और मुल्क की साहता से हम बोल सकते हैं कि जो अमीर थे इल्ली के जो सरदार थे उन्होंने मुहम्मद शाह नामक व्यक्ति को गद्दी पर बिठा दिये अब ये मुहम्मद शाह साशक बना 1434 से 1443 कुछ लोग बोलते हैं 45 तक साशन किया इसने ये सुल्तान बन गया अब सुल्तान तो ये बना लेकिन प्रभाव किसका है प्रभाव है सरवर और मुल्क अब यहां समझे कि सरवर और मुल्क जो है उसका प्रभाव यहां है और सरवर और मुल्क ने इसे खान ए जहां की उपादी भी दी तो मुहम्मद शाह को खान ए जहां की किस ने दी सर्वर और मुल्क ने दी जो कि इसका वजीर था यहां याद रखिएगा कि मुहम्मद शाह जो रहा ये एक असफल साशक सिद्ध हुआ था इसके समय से सयद वेंश का पतन शुरू हो गया था और इसके समय बहलो लोदी जो है ये बहलो लोदी ये महत्पूर हो जा अब एक बात और जान लीजिए कि जो सर्वर और मुल्क है इसका हस्चे मुहम्मद शाह के कामकाज में बहुत जादा बढ़ गया था अब मुहम्मद शाह के कामकाज में सर्वर और मुल्क वजीर जो था इसका हस्चे बहुत जादा बढ़ गया था तो मुहम्मद शाह इसस ख़िसे किया कि सर्वर पूétique जो है कि कि इसकी हट्या करवा locks. अब इसकीा किसकी साथ ऐसे कर गई तो बहलो लोधी फ़लो लोधी जो है इसने हवैं कूछ की और इसकी हेल्पही मुहम杯शाने सर्वर काथ्या करवा दि और वह खुद वजीर के तोर पर इस्थापिट हो गया था अब यहां से हम लोगों को बहलोलोधी ताकतवर होते दिखाई पड़ता और बहलोलोधी नहीं अलाउदिन आलमशा को साशक बनवाया था अलाउदिन आलमशा, खिजरखां के वंशका, सियद वंशका अंतिम साशक हुआ जिसने 1445 से लेकर 1451 तक साशन किया था लेकिन इसकी मृत्ति हुई थी 1457 में अब ये 1451 तक साशन कैसे किया था ध्यान रखिएगा कि इसके वजीर के तोर पर बहलोलोधी काम कर रहा है बहलोलोधी वो चतुर आदमी था, इसने कूटनीती का सहारा लेकर दिल्ली की सल्तनत पर कबजा कर लिया जो अलाओदिन आलमशा था वो बहलोलोधी से परसान हो गया अंत्तह सुल्तान अलाओदिन आलमशा अपनी पूरी सत्ता छोड़कर बदायू उत्तर प्रदेश चला गया और पूरी सत्ता किसको सौब दी, सौब दी अलाओदिन आलमशा ने सत्ता बहलोलोधी को ये कब गया बदाईू तो 1451 में गया 1451 में अलाओदिन आलम्षा ने अपनी सत्ता दिल्ली की किसको दे दी बहलो लोदी को दे दी इसलिए हम कहते हैं की सयद वंश 1451 तक ही रहता है क्योंकि 1451 में सत्ता बहलो लोदी के हाथ में आ जाती है और हम बोल सकते हैं कि लंबे समय तक हम कह सकते हैं कि आलमशाह जिन्दा तो रहा लेकिन वो अपनी मृत्यू तक हम कह सकते हैं कि किसके अधीन रहा है वो रहा है बहलोलोधी के अधीन इसलिए वो 1451 तक ही साशन के इस्थिति में रहा अब यहां से हम लोगों ने किसको देखा बहलो लोधी को कि बहलो लोधी ने किस प्रकार से कूटनीती को दिखाते हुए अपनी साशा ने स्थापित कर दिया और बहलो लोधी ने दिल्ली में कौन से राजवनेस की स्थापना की लोधी वंश की स्थापना की अब जब हम यहां बात करते हैं लोधी वंश की तो लोधी वंश को अफगान वंश के नाम से भी जानते हैं उध्यान रखिएगा कि बहलो लोधी जो था वो एक अफगान था बहलो लोधी एक अफगान था और इसका संबंद अफगानिस्तान से रहा है चुकि यह अफगानिस से संबंदी था इसलिए इसको अफगान कहा गया बहलो लोधी के इस वंश में तीन साशका में देखने को मिलते एक बहलो लोधी एक सिकंदर लोधी और एक इब्राहिम लोधी ने स्थापना की सिकंदर लोधी ने थोड़ा सा साशन बढ़ाया था और इब्राहिम लोधी के सम पूछेगा कौन सा साशक गिलजाई कबिले से सम्मंदी था तो बहलो लोधी गिलजाई कबिले से सम्मंदी था इस गिलजाई कबिले की प्रमुख शाका थी शाहुर वेल इस शाहुर वेल में पश्टुन परिवार में इसका जन्म हुआ था तो बहलो लोधी पश्टुन था गिलजई कबीले से संबंदी था, मूल रूप से अफगान था, इसके द्वारा जो वंश इस्थापित किया गया वो भारत में पहली बार अफगान सामराज्य था, दोस्तों ये ध्यान रखेएगे। 19 अप्रेल 1451 को बहलोल लोदी ने बहलोल शाह गाजी के नाम से गद्दी प्रात की थी और इसने गद्दी प्रात करने के बाद बहलोली नाम के चांदी का सिक्का भी चलाया था, तो बहलोली सिक्का किस ने चलाया बहलोल लोदी ने, लेकिन कोशन कुछी का कि बहलोली सिक्का किस धातु का था तो चांदी की धातु का हुआ करता था इसके बारे में जानकरी कहां से मिलती तारीक ए दाउदी का लेखक अब्दुल्ला जो था वो क्या कहता है कि सामाजिक सम्मेलोनों के अबसर पर वहा कभी सियासन पर नहीं बैठा कभी भी बहलोलोदी सामाजिक सम्मेलोनों के अबसर पर सियासन पर नहीं बैठा और नहीं उसने अपने सरदारों को कभी खड़े रहने दिया आम दर्बार तक में वहाँ सियासन पर ना बैठ कर नीचे गलीचे पर बैठता था इस प्रकार का साशक था याद रखिएगा बहलोलोदी ने भारत में एक अफगान सामराज जी की नीव रखी थी यहां से सीधे सीधे कोशन आपको देखने को मिल सकते हैं बहलोलोदी अपने जो सैनिक थे उनको मकसद ए अली कहकर पुकाता था यह कोशन एक्जाव में पहले आ चुका है कि कौन सा साशक अपने सैनिकों को या अपने अधिकारियों को मकसद ए अली कहता था तो बहलोलोदी था और बहलोलोदी के अंतिम विजाए ग्वालियर के किलाव थी वहां से जब लोट रहा था तो लोटने में इसकी मृत्य हो गई थी इसकी मृत्यों के बाद इसका बेटा सिकंदर लोदी गद्धी पर बैठा जिसने 1489 से 1517 तक साशन किया था लंबे समय तक यह साशक रहा हाला कि बहलोलोदी का एक भाई भी था जिसका नाम था बहलोलोदी का एक और बैटा था बड़ा बेटा था जिसका नाम था बरबक्षा बरबक्षा सिकंदर लोदी का भाई था लेकिन इसको गद्धी पर न बिठा कर सिकंदर लोदी खुद साशक बन गया सिकंदर लोदी का मूल नाम था दोस्तो निजाम खां एक्जाम में पूछेगा कि लोधी वैश का कौन सा साशक था जिसका नाम निजाम का था तो वो सिकंदर लोधी था सिकंदर लोधी जो है यह 17 जुलाई 1489 को गद्धी पर बैठता है और इसने उपादी धारण की थी सुल्तान सिकंदर शाह की ठीक है सिकंदर लोधी जो है दोस्तो यह एक अलग प्रकार का साशक रहा इसने कहा था कि यदि मैं अपने गुलाम को पाल की पर बैठा दू तो मेरे एक आदेश पर सरदार उसे कंदों पर उठा लेंगे मतलब इसके जो सरदार थे सरदारों पर इसका अच्छा खासा नियंत्रन था एक्जाम में पूछेगा कि वो कौन सा साशक था जिसने अपने सरदारों पर कठोर नियंत्रन इस्थापित करके रखा था तो उस साशक का नाम था क्या सिकंदर लोधी शिकंदर लोधी ने अपने सरदार जो थे अपने अधिन जो लोग थे उन पर अपना कड़ा नियंत्रन इस्थापित करके रखा हुआ था शिकंदर लोधी ने ग्वालियर के छेत पर आकरमन करने का प्लान बनाया था और इसी उद्देश से इसने क्या किया 1504 के आसपास आ आगरा की स्थापना की तो एक्जाम में आपसे पूछेगा कि आगरा नगर की स्थापना करने वाला साशक कौन था तो आगरा नगर की स्थापना करने वाला साशक शिकंदर लोधी था 1504 में एक छावनी के तौर पर आगरा की स्थापना की थी और बाद में इसको अपने र लेखनों दिखाई पड़ता है। इसने हिंदूओं की रिती रिवास ते वहरों पर भी प्रतिमन्द लगाने के काम किया और मुसल्मानों के लिए इस प्रकार के काम किये।Donushaka दोन पर मजार पर गाने पर गया और एतना आश्टायशुन था कि इसने मुसल्मानों के भी और हिंदूों दोनों के वेवस्थाओं पर प्रतिमन लगाने का काम किया था सिकन्दर लोदी ने क्रशी और व्यापार के विकास के लिए काम किये थे कुछ सिचाइब की इसकी व्यवस्ता की थी भूमी को बहतर करने की व्यवस्ता की थी भूमी के मापन के लिए 49 अंगुल का एक पैमाना भी विक्सित किया था जिसे गजे सिकंदरी कहा गया था तो गजे सिकंदरी को अपनाने वाला साशक सिकंदर लोदी था जिसका माप था 49 अंगुल के बराबर इसके अलावा इसने अलावदिन खिलजी के भाती व्यवस्ता को अपनाया और सभी वस्तों की कीमतों को कम करने का प्रयास किया इसने निर्मान कारे में सिर्फ मोट की मस्जिद ही बनवाई थी दोस्तों और सिकंदर लोदी एक फार्सी का ग्याता था मतलब आब यह कह सकते हैं कि सिकंदर लोदी एक विदवान साशक था विदवान साशक था फार्सी का ग्याता था एक लेखक था इसने अपने लेखों को गुल रुखी के उपनाम से लिखना शुरू किया था फारसी में इसको शहनाई बजाने में और संगीत में रूची थी लेकिन ये अपने सामराज में संगीत पर प्रतिबंद लगा चुका था नाच गाने पर प्रतिबंद लगा चुका था लेकिन ये संगीत सहनाई का मेस में बहुत रूची थी सहनाई ये बजाता था एक्जाम में कोशन पूचेगा कौन सा सुल्तान सहनाई बजाता था सिकंदर लोदी वैसे एक कोशन पूचता है कि मुगलकाल का कौन सा साशक वीना बजाता था तो अकबर वीना बजाने का यहां से रहा है तो फरंगे सिकंदरी आयुर्वेद पर आधरित रहा है और लज्जत सिकंदरी जो है संगीत पर आधरित रहा है करंत सिकंदर लोधी के बाद इबराहिम लोधी गद्धी पर बैठता है सिकंदर लोधी की मृत्ती हो जाती है 1517 में एक अभियान के लिए जा र और साशन को बहतर तरीके से संचालित करने का प्रयास कर रहा था लेकिन 1517-18 में खतोली के युद में मेवान के साशक राणा सांगा ने इबराहिम लोधी को बहुत बुरा हराया था तो ये कोशन आप से पूछता है खतोली का युद किसके बीश में हुआ था इबराहिम बत्ती के कारान इसका एक विरोधी गुड बन गया ये जो विरोधी गुड बना था दोस्तों उसने बाबर को दिल्ली पर आकरमन करने के लिए आममंत्रित किया और बाबर को जब इस विरोधी गुड ने आममंत्रित किया तो बाबर ने दिल्ली पर आकरमन किया और 21 अप् पहारत में मुगल सामराज की स्थापना हुई याद रखिएगा कि युद्ध भूमी में मारा जाने वाला दिल्ली सल्तनत का एक मात्र साशक अगर कोई था इब्राहिम लोदी था क्यों कि पहले जितने भी साशक थे या तो पूरा युद्ध भूमी का एक ड्रॉ करेंगे डाइगराम की कैसे कहां से सेना आकर लड़ रही थी किस प्रकार से आक्रमन किया इब्राहिम लोदी के पास हना इब्राहिम लोदी के पास एक लाकी सेना थी लेकिन बावर की सेना में कुछ तो एसी बात रही होगी जिसकी वज की बात करेंगे पूरा एक ड्रॉ करेंगे डाइग्राम जिसके माध्यम से आपको क्लियर होगा युद्ध लेकिन हां इब्राहिम लूदी सत्रनत काल का एक मात्रस आशक था जो युद्ध भूमे में लड़ता हुआ मारा गया था और मरने के बाद इसकी तारिफ भी की थी बा अर्थ्वेवस्टा और राज नेती के बारे में उसके बाद हम मुगल साशन के समभन्झिं को शुरू करेंगे तो मिलना में नहीं टॉपे के साथ तब तक ले बहुत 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 शुक्रिया दोस्तों जैहिंद जै भारत वंदे मात्रम जैश्रीराम दोस्तों